जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Jobskey के इस नए वीडियो में। दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको ग्रुप डी पटना यानी Hajipur का कट ऑफ बताने वाला हूं, जो कि आपका 2018-2019 के बारे में महासर्वे करके आपको ये प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको पता चल जाएगा 2018 में पूरा प्रोसेस क्या रहा था और 2019 में क्या प्रोसेस रहने वाला है और आपका क्या कट ऑफ गया था 2018 में, 2019 में क्या जा सकता है, उपस्थिति क्या थी 2018 में और 2019 में क्या रह सकता है और आपका कंपटीशन पर सीट कंपटीशन कितना था 2018 में और इस बार कितना होने वाला है। तो देखिए ये पूरा डिटेल में बताया जाएगा, जितना भी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है इसके बारे में पूरा डिटेल में जानकारी देके आपको लास्ट में कट ऑफ भी बताया जाएगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और पूरा आप लोग सटीक और सही जानकारी ले लीजिएगा। और साथ ही साथ ये भी आपको ऐड कर दूं कि यदि आप लोग ग्रुप डी का पीडीएफ यदि लेना चाहते हैं प्रीवियस ईयर का 135 शिफ्टों का यदि आप लोग को पीडीएफ चाहिए तो हमसे कांटेक्ट कीजिएगा, आपको नंबर यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा और आपको डिस्क्रिप्शन में भी नंबर मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका क्या रहने वाला इस बार का कट ऑफ, उसके बारे में डिटेल जानकारी लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं 2018 और 2019 का पूरा डिटेल लेकर आ गया हूँ आपके सामने। तो देखिए मैं इसको 2018 से 2019 लिख, लिखा हुआ हूँ क्योंकि ये भर्ती आपकी 2018 से 2019 तक चली थी और दूसरा आपका 2019 से 2022 तक लगभग चलेगी। तो देखिए इसमें वैकेंसी आपकी जो भी थी 2018-19 में ये थी आपकी 5981 और फॉर्म फिल किए गए थे साढ़े ग्यारह लाख के लगभग और आपका पर सीट कंपटीशन एक सौ तिरानवे था, जिसमें से आपका अटेंडेंस पैंसठ परसेंट के आसपास रहा था और आपका आफ्टर अटेंडेंस के बाद 125 पर सीट कंपटीशन था, यानी एक सीट के लिए 125 बच्चे एग्जाम दिए थे। और इस बार 2019-2022 में आपका पूरा डिटेल देखिए, दो वैकेंसी जो है आपकी तीन हज़ार पाँच सौ तिरसठ आई हुई है, जिसमें से आपके फॉर्म फिल किया गया है टोटल पाँच लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ चालीस और पर सीट कंपटीशन आपका 160 है और अटेंडेंस आपका इस बार लगभग 55% के आसपास रहने वाला है, क्योंकि आपको एनटीपीसी में देखा जा चुका है कि आपका प्रेजेंटी जो है बहुत ही कम आ रहा था, 45, 50, 55 यही आ रहा था। तो मैं इसको आपको मैक्सिमम लेकर के 55% ले लिया हूँ। आप इसके बाद देखिए, इसके बाद बावजूद भी आपका आफ्टर अटेंडेंस के बाद आपका 88 बच्चों में यानी एक सीट के लिए बच्चे लड़ेंगे। तो चलिए अब देखते हैं आगे आपका कट ऑफ कम जाने के मुख्य कारण क्या-क्या हो सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको मुख्य कारण तीन मैं यहाँ पे आपको लिख कर लेके आया हूँ, बट आपको बहुत सारे कारण हैं बट वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितने ये इंपॉर्टेंट आपको हैं। तो देखिए इसमें बच्चों में उपस्थिति में कमी है, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि बच्चों में कमी में उपस्थिति बहुत ही कम रहने वाली है। 55% मैंने आपको बताया, उससे कम भी हो सकती है बट ज़्यादा बहुत ही कम चांस है। तो ये बहुत बड़ा इफेक्ट डालेगा आपके कट ऑफ पर।
और देखिए दूसरा आपका नॉर्मलाइजेशन में बदलाव, तो देखिए इस बार नॉर्मलाइजेशन में बदलाव हुआ है, जिसके कारण आपका नॉर्मलाइजेशन में बहुत ज़्यादा नंबर नहीं मिलेगा, आपको 10 से 15 नंबर ही दिए जाएंगे, जिससे कट ऑफ बहुत ही कम रहेगी। क्योंकि पिछली बार आपका 25 से 30 नंबर तक बच्चों को दे दिया गया था, जिसमें से 33% पे भी एक बच्चे का सिलेक्शन हो गया था। तो इस तरह से कट ऑफ बहुत हाई चली गई थी, बट इस बार उतना नहीं जाएगी। तो देखिए अगला देखिए, बच्चे अन्य भर्ती में शामिल। जैसे आप लोगों के बहुत सारी भर्तियां हुई हैं जब से ये भर्ती निकली हुई है, और सभी बच्चे इस फॉर्म को फिल किए हैं जो लोग सिलेक्ट हो चुके हैं दूसरी जॉब में, तो इस पेपर में वो लोग नहीं बैठेंगे, तो इससे भी कट ऑफ बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहेगा। तो देखिए इसमें कौन-कौन सी भर्तियां हुई हैं इनके बीच आपको थोड़ा सा जानकारी दे देते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें एएलपी में साठ हज़ार लगभग आपकी वैकेंसी आई हुई थी, वो भी हो चुकी है। ग्रुप डी में आई हुई थी, ये भी चौंसठ हज़ार आई हुई थी, जो कि हो चुकी है। जेई का तेरह हज़ार था, वो भी हो चुका है। और आरपीएफ में आपका दस हज़ार के लगभग था, वो भी हो चुका है। एसएससी में था साठ हज़ार के आसपास, वो भी आपका कंप्लीट हो चुका है। तो इस तरह से आपकी भर्तियां हो चुकी हैं। और अदरवाइज जैसे आप लोग देख लीजिए, अदर स्टेट में स्टेट लेवल पे भर्तियां होती है, शिक्षक में भर्ती होती है, एसएससी की अदर भर्तियां होती रहती है, जिसमें बच्चे सेलेक्ट होकर जाते रहते हैं। और इस बार का एनटीपीसी का आप लोगों ने दिया है, ये भी हो सकता है ग्रुप डी से पहले हो जाए, तो वेटिंग में आपको बुलाया जा सकता है। और आपका यहाँ पे एसएससी जीडी का हुआ है, ये भी क्लियर हो सकता है इससे पहले, तो ये भी बहुत बड़ा इफेक्ट डालेगा। तो कट ऑफ बहुत कम रहने वाली है। चलिए अब देखते हैं आगे आपकी कट ऑफ क्या जाएगी। तो देखिए दोस्तों, 2018-2019 का कट ऑफ क्या गया था। जनरल में 77 प्लस गया था, ओबीसी का 72 प्लस गया था, एससी का 61 प्लस गया था और एसटी का अंठावन प्लस गया था और एक्स सर्विसमैन का 40 गया था। और जो लोग रेलवे में कार्यरत हैं और उन लोगों का भी 40 के आसपास था। और ये आपका एक्स सर्विसमैन का जो है ये जनरल का बता रहा हूँ, ओके, इससे नीचे था 30 तक गया था आप लोगों का कैटेगरी वाइज। और आगे देखिए आपका 2019-2022 का जो जनरल का है ये लगभग आपका 60 प्लस रहने वाला है और ओबीसी का 55 प्लस रहने वाला है, एससी का 50 प्लस रहने वाला है और एसटी का 45 प्लस रहने वाला है और एक्स सर्विसमैन का 40 प्लस रहने वाला है। तो यदि आपका 40 के आसपास भी नंबर आ रहा है प्रैक्टिस सेट में तो आप लोग निश्चिंत हो जाइए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बस इसी तरह से आप लोग रेगुलर तैयारी करते रहिए। तो चलिए साथ ही साथ ये भी आपको बता दूं कि यदि आप लोग पीडीएफ पाना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट जरूर कीजिएगा, आपको नंबर दे दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन और आपको स्क्रीन पे। और दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका प्रैक्टिस सेट में कितना नंबर आ रहा है और आपके हिसाब से क्या कट ऑफ रहेगी। और दोस्तों यदि आप लोग बेस्ट तैयारी करना चाहते हैं तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस पे आपको बेस्ट टॉपिक वाइज आपको यहाँ पे वीडियो प्रोवाइड करता रहूँगा जो कि आपके एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye.